भीम एप से आप किसी को भी पैसे भेज सकते हैं, वो भी कुछ ही सेकंड्स में, अगर आप भीम एप से किसी को पैसे भेजना चाहते हैं, तो उसके लिए आप के पास उसकी UPI ID होनी चाहिए और जरूरी नहीं है कि सामने वाला व्यक्ती भी भीम एप ही इस्तमाल करता हो, उस के पास बस UPI ID होनी चाहिए, चाहे वो किसी भी एप की हो जैसे Paytm, Phonet, Google Pay, etc. सिर्फ UPI ID के जरीए ही आप सामने वाले व्यक्ती को पैसे भेज सकते हैं, और पैसे भेजने के लिए आपको UPI ID के अलावा और किसी भी डिटेल की जरूरत नहीं है, भीम एप से आप बिना UPI ID के बिना भी पैसे भेज सकते हैं, और इसके लिए आपके पास उस व्यक्ती की बैंक अकाउंट डिटेल्स होनी चाहिए, जैसे अकाउंट होल्डर का नाम, अकाउंट नमबर, IFSC code, MMID code, इन डिटेल्स के जरीए भी आप भीम एप से पैसे चांसफर कर सकते हैं, भीम एप क आप सिर्फ पैसे ट्रांसफर करने के लिए ही नहीं बल्कि इस एप के जरीए आप ओनलाइन बिल पेमेंट्स भी कर सकते हैं, जैसे मॉबाइल रीचार्ज, इलेक्रिसिटी बिल पेमेंट्स, हाउस्वोर्ड पेमेंट्स आदी, भीम एप को आप भारत की लगभग हर अलग भार्षा में इस्तमाल कर सकते हैं, भीम एप डाउनलोड कैसे करें, एक भीम एप डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले अपने मॉबाइल पर गूगल प्ले स्टोर खोले, दो अब उसमें सर्च करे भीम एप, तीम इसके बाद आपके सामने भीम एप खुल जाएगा और अ अब उसे इंस्टॉल करने के लिए आपको इंस्टॉल पर क्लिक करना है, सबसे पहले अपने मॉबाइल में भीम एप खोल ले, दो बब आपको वो भाशा चुन्नी है, जिसमें आप भीम एप को इस्तमाल करना चाते हैं, इसके बाद आपसे कुछ परमिशन मांगी जाएग जिसके लिए आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है, और फिर जो भी परमिशन्स है, वो आप भीम एप को दे देनी है, इसके बाद आपको अपना मॉबाइल नंबर वेरिफाई करना है, इसके लिए आपको अपना वो नंबर सिलेक्ट करना है, जो की आपके बैंक अकाउंट म अड है. SIM सिलेक्ट करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करें. अब Bheem app आपके फोन नंबर की वेरिफिकेशन करेगा और उसके बाद आगे प्रोसीड करेगा. 5. इसके बाद आपके सामने Bheem app में passport बनाने का option आएगा जिसमें आपको एक 4-digit passport बनाना होगा. 6. पास kord बनाने के बाद अब आपको वो bank सिलेक्ट करना होगा जिसमें आपका account है. 7. अब Bheem App आपके bank के साथ आपके phone number को match करेगा और आपको आपका bank account details के साथ show करेगा इसके बाद आपको अपना bank account select करना है 8. इसके बाद थोड़ी processing होगी जिसके बाद आपके सामने Bheem App का homepage खुल जाएगा जहाँ पर आपको Bheem App द्वारा मिलने वाली services दिख जाएंगी 9. अब आपको अपने profile section में जाना जो की नीचे right में मौझूद होगा प्रोफाइल section में आप अपनी personal details, payment QR code और अपनी UPI ID देख सकते हैं इसके अलावा अपने profile section से आप नई UPI ID भी बना सकते हैं जिसके लिए आपको add new UPI ID पर क्लिक करना है आप चाहे तो Bheem App पर अपने नाम से या फिर अपने phone number से UPI ID बना सकते हैं इस प्रकार आप Bheem App अपना account बना सकते हैं और online cashless transactions कर सकते हैं